समराट को वे नीलगिरी के ब्रक्ष नजर आने लगते हैं उस जंगल में काफी सननाटा रहता है समराट अपने घोडे को धीरे धीरे चला कर चारों और उस तपस्वी पर नजर माते रहता है लेकिन एक जगे जाकर समराट अपने घोडे को रोग देता है फिर वाए देखता है उसके सामने थोड़ी दूरी पर एक पिल के नीचे एक तपस्वी ध्यान लगा कर बैठा हुआ है ध्यान में होने के करण समराट उस तपस्वी के पास में खड़ा हो जाता है और उनके ध्यान से बाहर आने का अंतिजार करने लगता है समराट कुमबा कभी हान ना मानने वाले मारा जाओं मैंसे एक आप कैसे हैं उस तपस्वी को परणाम करके समराट कहते हैं स्वामी जी मैं बिलकुल ठीक नहीं हूँ समराट को उस तपस्वी की ये बात सुनका बड़ा अचमबा लगता है लेकिन समराट उस तपस्वी की बात मान कर सेग्र नदी किनारे जाता है और अपनी तलवार को नदी में डाल देता है उस तपस्वी के पास पहुंच का समराट कहते हैं स्वामी जी अब आप मेरी समस्या का समाधान बताईए तुमारी समस्या का समाधान कोई और नहीं तुमारा स्वयम का पुत्र है समराट ऐसा सुनकर हैरान हो जाते हैं और पूछते हैं ये कैसे समभव है तुमारे पुत्र को ये बीमारी जनम से नहीं है यानि सौमी जी किसी ने मेरे पुत्र को बीमार किया है लेकिन क्यों समराट कुमबा ये तुमारे अतीत का पर नाम है अंजाने में ही सही लेकिन तुमने कोई गल्ती तो की है तो सौमी जी इसका समाधान सीगर बताईए इसका समाधान असंभाव से कम नहीं है वो समराट ही क्या जो अपनी प्रजा के लिए असंभाव कारे भी सुविकार न कर सके ऐसा सुनकर सौमी जी उस समस्या का समाधान वे समराट को वेस्टार से बताते हैं जिसमें वे आने वाली समस्याओं से अफगत कराते हैं और वे ये भी बताते हैं समराथ तुम जिस रास्ते से आगे बढ़ते जाओगे वैसे वैसे वह रास्ता वापस आने के लिए बंद होता जाएगा वहां की दुनिया यहां की दुनिया से बहुत अलग है उस दुनिया से बाहर आने के लिए सम्राट तुमारा साहस और तुमारी सोजबोज ही काम आएगी सम्राट को उनकी मंजल तक पहुचाने और वहां से लोटने तक का स्वामी जी पूरा रास्ता बता देते हैं फिर स्वामी जी उस सम्राट से वही तलवार नदी में से निकाल कर लाने को कहते हैं स्वामी जी उस तलवार पा जल छड़क कर अपने हाथों से पूजा काते हैं और कहते हैं तुम इस तलवार का उपियोग तभी करना जब तुमें सबसे ज़्यादा जरूरत होगी क्योंकि ये तलवार अगर एक बार बाहर निकल गई तो बिना खून पिये मयान में नहीं जाएगी सब को जानकर समराट स्वामी जी को प्रणाम करके अपनी मंजल की ओ निकल पड़ते हैं उस समस्या का समादान पता होते ही समराट उस तपस्वी दोरा बताए गए रास्ते पर निकल पड़ते हैं और पूरे रास्ते यही सोचते हैं समराट कि ये सब समस्याएं मेरे उस दिन दोरा की गई गलती का परणाम हैं उस समय मेरे राज्य के परजा खोसाल जीवन जी रही थी अदबुत समराट अदबुत अरे मामंत्री जी आप समराट आपकी किसी भी अस्त सस्त द्वारा भेदने की छंता बहुत तेज है ये कोई बड़ी बात नहीं है मामंत्री जी अगर हम अपने सरीर की पूरी उर्जा उसे एक परहार पे लगा दें तो ऐसा हो सकता है जी समराट समराट क्या हुआ आप लोग एतने परिशान क्यों है समराट हमारे नगर के लोग एक एक करके गायब हो रहे है आज सबीरे ही पता चला बिर्जु नाम का केसान जो कल से लापता था उसकी लास पास के जंगल में मिली और उसे देखकर लग रहा है जैसे किसी खुंका जानवर ने उसे मा डाला है नगर के सबी लोग घबडाए हुए है सेना पती जी नगर में आज ही सूचित कर दिया जाए कि उस जंगल के रास्टे कोई नहीं जाएगा जी समराट समराट उस खुंका जानवर को मानने के लिए स्वयम निकल पड़ते हैं और सेनिकों को जंगल के बाहा तैनात कर देते हैं समराट को वह खुंका से नजर आ जाता है समराट देड़ नकते हुए उस सेर पाती चला देते हैं समराट उस सेर के पास जाते हैं वे देखते हैं उनका तीर एकदम ठीक निसाने पर लगा है लेकन यह देखकर भी चौब जाते हैं कि उस सेर के थूड़ी दूरी पर कुछ मिट्टी के खिलोने डले हुए हैं और वे यह भी देखते हैं उन खिलोने के पास किसी अजनवी की लास भी पड़ी हुई है जो की खुन से लटपत है उसी व्यक्ति के पास के पिगड़ पर समराट का वह तीर लगा हुआ दिखाई देता है समराट यह देखकर बड़े दुखी होते हैं कि उनके तीर से किसी निर्दोस की हत्या हो गई महामंतरी जी बताते हैं यह खिलोने वाला था जो दो दिन से इस जंगल में रुका हुआ था लेकिन समराट उसकी हत्या का कसूरवार आज भी खुद को ही समझते हैं